नमस्कार, NewsClick में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आप देख रहे हैं हमारा बहुत ही खास कार्यक्रम इतिहास के पन्ने। जब Chile में, लैटिन अमेरिका में Chile जो कोस्टल स्ट्रिप में एक देश है, 50 साल पहले एक मिलिट्री कू हुआ था जिसको अमेरिका ने सीआईए द्वारा स्पॉन्सर कराया था, एक तरह से पूरी तरह से बैक कर, उसको बैकअप करके उसको कू को इंजीनियर कराया था। तो Chile की घटनाओं से हम लोग क्या सीख सकते हैं हिंदुस्तान में, उसके बारे में हम आज बात करेंगे। 1973 में ये कू हुआ था, तो 2023 में इसके 50 साल पूरे हो जाएंगे। तो इस साल में ये बहुत महत्वपूर्ण है तमाम उन देशों के लिए जो डेमोक्रेटिक हैं, लेकिन democracy को एक खतरा दिखता है अलग-अलग कारणों से, उसके बारे में हम आज बात करेंगे। मेरे साथ बात करने आज आए हैं अनिर्बान भट्टाचार्य, जो हिंदुस्तान के तथाकथित एंटी नेशनल यूनिवर्सिटी के एक बहुत जाने माने छात्र नेता रहे हैं। ये फिलहाल सेंटर फॉर फाइनेंशियल अकाउंटेबिलिटी में कार्यरत हैं और रिसर्चर हैं, इनके अलग-अलग जगह लिखते हैं। तो अनिर्बान जी, सबसे पहले तो हमारे इस कार्यक्रम में आने के लिए बहुत धन्यवाद।
शुक्रिया।
1970 से लेके 1973 के बीच में Chile में एक तरह से बहुत कॉन्स्पिरेसीज रची गई थी, जिसके पीछे अमेरिकी हाथ था। फाइनली जाके दुनिया की सबसे पहली 9/11 वहां घटित होती है। नाइन्थ ऑफ सितंबर 1973 में मिलिट्री कू होता है। वहां के democratically elected leader Salvador Allende को हटा दिया जाता है, एक कठपुतली भी बिठाया जाता है जो 17 साल तक, जनरल पिनोशे 17 साल तक राज करते हैं। Chile में democracy की डीप रूट्स थे। कहा जाता है कि 1920 के दशक से democracy वहां पे फ्लरिश कर रही थी। सीख ये मिलती है कि जड़ें मजबूत होने के बावजूद एक बार अगर democracy को हटा दिया जा सकता है तो दोबारा उसकी वापसी में वक्त लगता है। तो सबसे पहले तो हम जानना चाहेंगे कि किस परिस्थितियों में American plan of removing democratically elected लेकिन पॉलिटिकली शायद प्रॉब्लमैटिक, उनके अपने रेडिकल विचार की वजह से Salvador Allende को हटाना क्यों जरूरी था और किस तरह से ये घटनाक्रम हुआ था।
जब हम इतिहास की पन्नों की बात करते हैं, ये बहुत ही एक अनोखा चीज़ है इतिहास, कि कई बार ऐसा लगता है कि आज जो हो रहा है वो पहले हो चुका है, और कई बार लगता है कि हम समय के दिशा में तो आगे जा रहे हैं लेकिन इतिहास के नज़र में पीछे जा रहे हैं। तो इसीलिए काफ़ी हद तक ये ज़रूरी हो जाता है कि करीब सत्रह हज़ार किलोमीटर दूर एक देश हमारे से
देश, उसकी घटनाक्रम को जानने का।
उसकी घटनाक्रम को जानने का, क्योंकि उस, उसके इतिहास में शायद हमको अपना वर्तमान दिखेगा या फिर हमारा भविष्य उसके इतिहास में झलक सकता है। तो इसीलिए 1973 एक बहुत अहम पड़ाव है। जैसे कि आपने कहा, इस विश्व की सबसे पहली डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड चुनावी प्रक्रिया में, फ्री एंड फेयर चुनावी प्रक्रिया में इलेक्टेड सोशलिस्ट गवर्नमेंट, ये एक बहुत बड़ी बात है 1970s में।
जी।
और हम जैसे बोल रहे हैं कि या फिर लोगों के लिए आ, ये बहुत बड़ी बात तो हो सकती है, लेकिन जो एक रेखा के उस पार के जो लोग हैं, जो टॉप वन परसेंट की बात करें, टॉप टेन परसेंट की बात करें, तो उनके लिए एक बहुत ही खतरा भी है। तो उस वक्त जो पूंजीवाद का नेतृत्व कर रहा था अमेरिका, उनके लिए ये टॉलरेबल नहीं था। और एक लंबी प्रक्रिया चली कि किस तरीके से इसको रोका जाए, किस तरीके से इसको टाला जाए।
जी।
और आ, कहीं ना कहीं जो धीरे धीरे और भी डिक्लासिफाइड डॉक्यूमेंट सामने आए, तो हम देखते हैं बहुत साफ तरीके से रिचर्ड हेल्म्स जो उस टाइम के सीआईए डायरेक्टर थे, उनके नोट्स से कितना साफ तरीके से झलकता है कि उस वक्त के प्रेसिडेंट निक्सन थे यूएस में, और हेनरी किसिंजर थे, Richard secretary of state थे, और रिचर्ड हेल्म्स डायरेक्टर सीआईए।
बिल्कुल। हम्म। जी जी। secretary of state थे। सीआईए थे।
और मीटिंग के नोट्स में वो ये लेते हैं कि किस तरीके से डायरेक्शंस दी जा रही हैं कि उस वक्त हम दे देंगे दस हजार करोड़ रुपए, और जरूरत पड़े तो और देंगे, किसी भी तरीके से इस सरकार को हम नहीं जिता सकते हैं, किसी भी तरीके से एलेंडे को हटाना है।
सीआईए का बजट के बारे में बोला जाता है कि Chile में सरकार को हटाने के लिए उनका जो बजट था वो अमरीकी प्रेसिडेंशियल रिपब्लिकन्स और डेमोक्रेटिक दोनों ने जितना खर्चा किया उससे भी ज़्यादा था।
जरूर जरूर,
इससे कल्पना की जा सकती है कि उनकी कितनी डेस्परेशन थी कि लैटिन अमेरिका में एक सोशलिस्ट सरकार और एक सोशलिस्ट राष्ट्र ना स्टेबलाइज कर सके ताकि उनके मुल्क में सोशलिज्म अपना सिर ना उठाए।
ठीक, एक, एकदम सही बात। और मतलब आप समझ सकते हैं कि 1970s के दौर में दस करोड़ डॉलर देंगे, जरूरत पड़े तो और देंगे, और आ, किसी भी तरीके से ये हटाना है, 48 घंटे में गेम प्लान सेट करना है और इसको वो करना है। लेकिन ये अभी भी 1973 नहीं है, ये 1970 की बात है।
जी।
आ, वो फेल करते हैं 1970 में, और एक्चुअली ये कोशिश वो नहीं हरवा पाते हैं।
फेल करते हैं, चुनाव में नहीं हरवा पाते।
हाँ। और इससे पहले तो कई बार जो उनके ऑपोजिशन कैंडिडेट्स हैं उनके चुनाव में अरबों खरबों रुपए दिया गया था। 1960s के दौर से ही ये चल रहा है
बोलते हैं कि 1950 से सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद से एक तरह से अपना बैकयार्ड बनाना चाहती थी लैटिन अमेरिका को अमेरिका।
लैटिन अमेरिका को। एकदम एकदम
तो उसकी वजह से सिर्फ़ Chile नहीं, तमाम देशों में हमें पता है कि क्यूबा में भी क्या हुआ, बे ऑफ़ पिग्स के बारे में सब लोग अच्छी तरह से हमारे जो जो श्रोता हैं वो वो उनको सब पता है इन सब चीज़ों के बारे में।
एकदम ठीक ठीक वाकिफ हैं,
तो बैकयार्ड के बारे में तो Chile में तो बावन, अट्ठावन, अड़सठ, चौसठ और मतलब अट्ठावन, चौसठ और उसके बाद 1970 ये सब तमाम चुनावों में हैवी फंडिंग के एविडेंसेस देखते हैं, जो बिल क्लिंटन के, आप जो बोल रहे थे कि डी क्लासिफाइड डॉक्यूमेंट्स बिल क्लिंटन के टेन्योर काल में तब से सामने आने लगा।
ठीक, वो इंटरफियर करने के, ठीक
तो किस तरह से अमेरिकन सिस्टम was entrenched into destabilizing Chile is now well known to the world.
ठीक, Absolutely,
लेकिन आज से आ, करीब पैंतीस, चालीस, पचास, चालीस साल पहले की बात है, लेट सेवेंटीज एटीज़ की बात है, तो हिंदुस्तान में इसके बारे में अवेयरनेस बहुत ज़्यादा नहीं थी। हिंदुस्तान में मिड एटीज़ में युवकों में खास तौर से हमारी जो पीढ़ी है, हमारी जो किताबों में तो पढ़े थे कि Chile में क्या हुआ है, लेकिन जो बेसिक जो पॉलिटिकल एजुकेशन हुआ था वो हुआ था कोस्ता गावराज की एक बेहतरीन फ़िल्म मिसिंग, जो चार्ल्स हॉमन जो एक अमेरिकन पत्रकार थे, उनकी ज़िंदगी में किस तरह से वो जाते हैं, उनके पिता जो अमेरिकन सिस्टम में वेल एंट्रेंच्ड हैं और कैसे फ़िल्म की कहानी के चल, चल, चलते जब अपने बेटे को ढूँढने आते हैं तो उनका हृदय परिवर्तन होता है।
हम्म। ठीक।
वो समझते हैं कि मेरा बेटा जिसको मैं समझता था कि वो गलत कर रहा है, वो गलत नहीं कर रहा था, वो सही ताकतों को ताकत देने का ही काम कर रहा था।
ठीक।
तो वो होके आता है। तो वो एक बहुत अहम चीज़ है और जिस तरह से अमेरिकन सिस्टम ने उस फ़िल्म को दबाने की कोशिश की, वो बहुत ही चीज़।
ठीक।
मैं थोड़ा सा तो जानना चाहूँगा कि जो आप लोगों की जो जनरेशन है, आज के युग में आप लोगों के जनरेशन में Chile उस वहाँ की जो घटनाएँ थी उसके बारे में किस लेवल ऑफ़ जानकारी है?
जिस मूवी की आप ज़िक्र कर रहे हैं, हम जेएनयू के जब छात्र थे तब वो मूवी देखे थे और कहीं ना कहीं जैसे हम पहले भी कह रहे थे उसमें हम आज देख रहे थे मिसिंग यानी डिसअपियर हो जाना। और कोस्टा गावरास ने ये कहा भी था कि इस मूवी के ज़रिए, इस आ, इस सिनेमा के ज़रिए वो तमाम जो हज़ारों लोग उस वक्त डिसअपियर हुए थे, जिनका नाम नहीं है, जिनका बॉडी कभी दफनाया नहीं गया, उनके उनके लिए जो सोच रहे थे, उनको जो लोग प्यार करते थे, इस उनके लिए वो बनाए थे ताकि कुछ तो यादगार रहे। तो हम भी देखे हैं कि यूएस इंपीरियलिज्म उस वक्त Chile में नहीं चाह रहा था कि एक सोशलिस्ट ऑल्टरनेटिव पैदा हो। उनको ये बहुत साफ साफ पता था कि ये तो एक उदाहरण हो जाएगी।
हम्म।
उन्होंने लैटिन अमेरिका बाकी कंट्रीज में तो आ, हम देखे थे एक के बाद एक जो मिलिट्री रूल कायम हो गई थी उस वक्त तक ब्राजील में, बोलीविया में, बाकी सब जगह में।
बिल्कुल, सब जगह।
चिली एक तरीके से देखा जाए तो जेरेमी कॉर्बिन भी बोलते हैं एक लास्ट बैस्टियन था, जहां पे एक बहुत ही वाइब्रेंट डेमोक्रेटिक कल्चर था। सोशलिस्ट्स थे, ट्रेड यूनियंस थे, आ, सड़कों पे लोग थे। लेकिन किस तरीके से एक और चीज उन्होंने उस वक्त लिखा था कि लेट द इकोनॉमी स्क्रीम, जो इस डिक्लासिफाइड डॉक्यूमेंट्स में आता है कि इसको चारों तरफ से घेर लो, इसमें इतना इतना नफरत पैदा करो अपने इलेक्टेड गवर्नमेंट के खिलाफ, लेकिन वो उसमें मुमकिन मतलब नहीं कर पाए थे।
हम्म। नहीं कर पाए थे, इसलिए मिलिट्री कू की जरूरत पड़ी।
इनफैक्ट अगले एग्जैक्टली, अगले चुनाव में मैं, में वो उससे ज्यादा बहुमत से आई। ये तो उनके पास और कोई चारा नहीं था कि वो इसको मिलिट्री कू के चलते ही दबाए। और उसके बाद जैसे कि आपने शुरू में ही कहा, एक सत्रह साल का लंबा और बहुत ही अंधकार गली में एक देश चला जाता है, एक रूथलेस रजीम था।
बिल्कुल रूथलेस रेजीम था उसमें।
एक चीज, कुछ चीजें जो रह जाती है ना आ, हमारे माइंड में, कई सारे मूवीज उसके बाद भी बनी थी।
जी।
एक नेशनल स्टेडियम का जिक्र आता है जहां पे हजारों के तादाद में लोगों को उठा उठाकर ट्रेड यूनियनिस्ट्स, जिसके मतलब घर में क्यूबिस्ट लिटरेचर है, क्यूबिस्ट पेंटिंग, उसको भी ये तो फिडल कास्ट्रो का कोई होगा, मतलब अंधाधुंध लोगों को वहां पे ले जाया गया।
जी।
साढ़े सात सौ से ज्यादा लोगों को वहां पे विदाउट ट्रायल शूट किया गया।
हमने कोई स्टेडियम तो नहीं देखा, लेकिन दिल्ली में 2020 के दंगों के बाद जिस तरह से इनडिस्क्रिमिनेटली लोगों को यूएपीए में उठाया गया, अरेस्ट किया गया, और जिनमें से बहुत लोग अभी भी जेल में हैं, उनमें काफ़ी ऐसे हैं जो आपके साथी रहे थे जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी में, तो पैरेलल देखने को मिलता है।
ठीक। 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 ठीक।
आपने मिसिंग हो जाने की बात कही है, जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय के एकेडमिक कम्युनिटी में स्टूडेंट्स में से भी मिसिंग के केसेस आए हैं, जिसके बारे में अभी तक कुछ खुलासा नहीं हुआ है। कोई पता नहीं कि वो छात्र जो मिसिंग हो गया वो कहाँ गया। सरकार के पास, स्टेट के पास कोई जवाब नहीं है सिवाय इसके कि कि एक्यूज करना बहुत ही नाटकीय तरीके से कि शायद वो टेररिस्ट बन गया होगा। इसके अलावा इनके पास और कोई नैरेटिव नहीं है। सिमिलरली इसी तरह के नैरेटिव्स हमको चिली में देखने को मिल रहे थे।
ठीक।
सत्रह साल का एक अंधकाल का पीरियड था, 1990 में ख़त्म होती है। चिले की आज की जो स्थिति है वो आपने एक आर्टिकल लिखा है, मैंने उसको पढ़ा है, जिसमें आपने कहा है कि दो अलग-अलग दिशाओं में हम लोग जा रहे हैं, भारत और चिले।
एक तरफ हम लोगों के पास एक संविधान था जो हम खोते जा रहे हैं, दूसरे तरफ Chile जिसके पास एक संविधान था जिसको दबा दिया गया और वो अब एक नए मल्टीकल्चरल डेमोक्रेटिक स्पिरिट वाली संविधान बनाने की प्रोसेस में है।
ठीक,
अभी कुछ दिन पहले उसको लेकर सरकार ने जो एक ड्राफ्ट कॉन्स्टिट्यूशन पेश किया, प्लेबिसाइट हुआ, जनता ने नहीं माना क्योंकि उनके लिए शायद थोड़ा ज़्यादा रेडिकल था, लेकिन एक बेंचमार्क सरकार ने, जो आज की जो सरकार है उसने उसको सेट कर दिया। तो आप उतना रेडिकल अगर आप पसंद नहीं है तो थोड़ा सा नीचे उतारेंगे, लेकिन बिल्कुल वो बेस लाइन पे नहीं पहुंच सकते। तो इसके बारे में मुझे जरा बताइए कि कैसे हम क्यों कह रहे हैं कि आपने शुरू में कहा था कि आज के भारत में हमको Chile दिखता है।
एकदम सही बात। आ, तो हम इसको दो हिस्से में देखते हैं।
जी।
आ, कुछ पहले समानताओं की बात करते हैं, सिमिलैरिटीज क्या है, और फिर हम देख, देखेंगे कि डिफरेंसेस आज के दौर पे क्या दिख रहा है। वहीं से शुरू करते हैं।
जी बिल्कुल।
gabriel boric एक स्टूडेंट एक्टिविस्ट, किसी भी देश में एक्चुअली पिनोशे के जो रिजीम था जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं कि एक अंधकार गली में चला गया सत्रह साल के लिए, स्टूडेंट एक्टिविज्म एक बहुत इंपॉर्टेंट हिस्सा था। किसी भी इतिहास के कहीं भी किसी भी पन्ने पे उठा ले तो कोई भी ऑथोरिटेरियन रिजीम के खिलाफ वो रहता है।
किसी भी देखिए,
gabriel boric भी उसी एक जनरेशन का हिस्सा है
हाँ, हिंदुस्तान के राष्ट्रीय आंदोलन में भी छात्र
एकदम। तो gabriel boric एक बात कहते हैं कि Chile was the birth place of neo neoliberalism and it will also be its grave. ये जो वक्त था पिनोशे का, उस वक्त ये बोला गया आ, वेस्ट के द्वारा कि Chile एक्चुअली वाज सेलिब्रेटेड कि ये नियोलिबरलिज्म का गोल्डन बॉय है, बहुत हाई ग्रोथ हुआ, जीडीपी फिगर्स बहुत ऊपर गए, और आ, ये बोला गया कि यहाँ पे तो जो नव उदारवाद है ये सेट हो गई है, अभी पूरे पूरे विश्व में फैलाना है।
बिल्कुल। यहीं पर और आगे फिट सेट हो गया है। हाँ।
एक्चुअली भारत में ये दो दशक बाद आती है, लगभग एक डेढ़ दशक बाद आती है। एटीज से ये टर्न हम इस देश में भी देखते हैं जब नव उदारवाद का बात चलती है। सिमिलैरिटीज क्या क्या देखते हैं, वहां से वहां पे पचास साल बीत गई, यहाँ पे भी तीस साल हो गई है नव उदारवाद होती है। ग्रोथ तो बहुत हुई, लेकिन उसके साथ साथ इनइक्वालिटी यानी असमानता बहुत बढ़ी। Chile emerged as one of the most unequal countries. India उस दिशा में बहुत आगे है।
बिल्कुल।
तो Chile में अगर हम देखें तो फिर अभी हाल ही में एक रिपोर्ट आया था, वर्ल्ड इनइक्वालिटी रिपोर्ट, जो ये बोलता है कि Chile में पचास प्रतिशत के पास जितना अर्निंग है और दस प्रतिशत के पास जो अर्निंग है, इसको अगर हम कंपेयर करें तो दस प्रतिशत एक्चुअली पचास प्रतिशत से तीस गुना ज्यादा कमा रही है।
एग्जैक्ट
यही आंकड़ा तीस साल बाद अगर हम दे, इस देश में देखें तो दस प्रतिशत पचास प्रतिशत से बीस गुना ज्यादा कमा रही है।
हिंदुस्तान में
ऐसा हर वक्त तो था नहीं, ये बदलाव आई है। कहीं ना कहीं जो निजीकरण का एक प्रक्रिया शुरू हुई जहां पे हेल्थ हो, एजुकेशन हो, ये सारे ही आ, आम इंसान के जो जो रोजगार है उसमें वो उसको खरीद पाना उसके लिए बहुत महंगा हो गया। पब्लिक एजुकेशन यानी सरकार के द्वारा स्वास्थ्य, शिक्षा, ये तमाम सारी चीजों पे खर्च करना कम होती गई। नव उदारवाद का यानी पूंजी का यही डिमांड था, सरकार शिक्षा नहीं देगी, स्वास्थ्य नहीं देगी, ये सारे व्यापार में है तो ये खरीदना पड़ेगा और महंगाई मतलब और महंगा से खरीदना पड़ेगा। इसका असर असमानता पे बहुत ज्यादा पड़ी और उसी का ये नतीजा है कि आज के वक्त पे इनकम की बात अगर छोड़ दे और वेल्थ की बात करें, आज के दिन पे इस देश में एक प्रतिशत के पास करीब साठ प्रतिशत इस देश का निजी धन है। तो ये तो एक सस्टेनेबल फ्यूचर नहीं है। आ, चाहे जो लोग जिसी भी जिस भी खेमे से आए, क्या इस देश में कोई ये बोल सकते हैं कि नहीं हम तो असमान देश ही पसंद करते हैं, हमको एक असमान देश चाहिए जहां पे कुछ लोगों के पास धन हो और कुछ लोगों के पास कुछ ना हो। हम सब चाहते हैं कि एक समानता के ओर बढ़े, लेकिन इसके लिए सीख लेना पड़ेगा कि Chile में क्या हुआ। तो
तो Chile में जब पिनोशे की सरकार 90 में जाके ख़त्म होती है तो वो किन कारणों से ख़त्म होती है, कहाँ से प्रेशर आता है और कौन से फोर्सेस चेंज के फोर्सेस को लीड कर रहे हैं?
जो एक्चुअली प्रेशर बनती गई, लेकिन वही जो आप शुरू में ही कहे ना, एक बार जब एक अंधकार गली में आप घुस गए वहां से निकलने में वक्त लगता है।
वक्त लगता है।
पिनोशे चला गया लेकिन ढांचा नहीं बदला। और वो फ्री मार्केट का जो लॉजिक था, यानी चीजों को प्राइवेटाइज कर देना, ये सिलसिला बंद नहीं हुई। रोष तो बहुत था, लेकिन वो रोष फूट पड़ी 2019 में जब एक बहुत बड़ा स्टूडेंट्स मूवमेंट हुआ। यानी करीब 10-20 साल तो इसी में लग गए कि पिनोशे जाने के बाद भी कि एक एक समान भविष्य के तरफ, एक समानता, एक इगैलिटेरियन फ्यूचर की तरफ कैसे बढ़ा जाए। सैंटियागो में आ, मेट्रो फेयर को लेकर एक आ, आ, एक बहुत बड़ा एजिटेशन हुई, मेट्रो फेयर को जब बढ़ा दिया गया। लेकिन वही होता है ना, वो एक इमीडिएट कॉज था, रोष बहुत दिन से बढ़ रही थी। जो प्राइवेटाइज्ड पेंशन स्कीम थी, जो प्राइवेटाइज्ड एजुकेशन थी, जो प्राइवेटाइज्ड हेल्थ केयर थी, जो आम इंसान के लोगों के पहुंच के बाहर थी,
जो तमाम जो चीज़ें जो आप लिस्ट आउट कर रहे हैं वो तो सब हिंदुस्तान में भी हैं,
सब हिंदुस्तान में हो चुका है। और आ, इसी में सैंटियागो में आ, दो पार्क बनाए गए, एक पार्क गरीबों के लिए, एक पार्क अमीरों के लिए, दोनों पब्लिक पार्क्स हैं।
अमीरों के लिए।
तो दो सैंटियागो, कहीं ना कहीं इंडिया में भी दो इंडिया है अभी, उस पार्क का सिलसिला हम यहीं पे भी देख रहे हैं, लेकिन वहां पे असमानता एक मुद्दा बना, लोग सड़कों पे आए, एक बहुत बड़ी जनसंख्या में वो रोष फूट पड़ी। आ, और फाइनली उसका रिफ्लेक्शन में जो चुनाव हुई, उस चुनाव में क्या हुआ, पिनोशे का ट्रेडिशन को जो आगे बढ़ा रहे थे एंटोनियो कास्ट, भारी बहुमत वो हारे।
हम्म। जी।
आ, सबसे आ, इतिहास में सबसे ज्यादा वोट मिलकर एक बहुत ही स्टूडेंट, 35-36 साल उम्र होगा उसका, बोरिच का, gabriel boric जीते। एक Chile में एक नया दिशा देखने लगे पूरा विश्व। और उसी सिलसिला में ये पॉइंट बहुत जो उल्लेख हम शुरू में कर रहे थे वो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है कि Chile was the birth place of neoliberalism, it will also be its grave.
Be grave.
तो आ, उस वक्त इस संविधान का बात शुरू हुई कि सरकार तो बदल गई, लेकिन कितने साल तक इस पिनोशे का एक डिक्टेटोरियल संविधान को ढोए।
संविधान चल
एक प्लेबिसाइट हुआ, यानी जनमत लिया गया, उसमें करीब 80% लोगों ने बोला कि नहीं ये तो हटाना पड़ेगा।
जी।
एक नया संविधान बनाने का प्रक्रिया शुरू हुआ और ये प्रक्रिया इंपॉर्टेंट है। मैं इस संविधान पे वोटिंग भी हो चुकी है, उसका नतीजा पे बाद में आएंगे, हाँ। लेकिन ये प्रक्रिया इंपॉर्टेंट है।
क्योंकि प्रक्रिया में डिबेट होता है और एक तरह से पब्लिक कॉन्शियसनेस बढ़ती है।
एग्जैक्टली एग्जैक्टली। तो यहां से सिमिलैरिटीज का अगर हम सिलसिला यहां तक रखें कि हम क्या देखें, निजीकरण का एक प्रक्रिया दोनों देश में चली है पिछले 30 साल में, 50 साल में उधर 17,000 किलोमीटर दूर दो, दो हेमिस्फीयर में दो देश, लेकिन सेम प्रोसेसेस।
democracy का स्पेस भी कंस्ट्रक्ट हो रहा है हिंदुस्तान।
democracy का स्पेस कंस्ट्रिक्ट हुआ। आ, हमने देखा कि इस बॉरिच का जो इलेक्शन में भी सिमिलैरिटीज आप देखिए कि वहां पे दक्षिणपंथी जो लोग, जो, जो एंटोनियो कास्ट का जो फोर्स, जो फोर्सेस थे उनका क्या था, वो चाह रहे थे एक मोनोकल्चरल Chile जिसपे सिर्फ यूरोपियन डिसेंट के लोगों का बोलबाला रहे।
फोर्सेस से हाँ हाँ। जी।
वो चाह रहे थे एक फ्री मार्केट Chile जिसमें पूंजी के ऊपर कोई रोक टोक ना हो, मुनाफाखोरी का पे ऊपर कोई रोक टोक ना हो। तो आ, सिलसिला जो सिमिलैरिटीज का था, सही बात,
तो वही मॉडल तो हमको हिंदुस्तान में देखने को मिलता है कि मेजॉरिटेरियनिज्म को प्रमोट किया जा रहा है, एक तरह से न्यू लिबरल ऑर्डर को और स्ट्रेंथन किया जा रहा है, और हम तो यही उम्मीद कर सकते हैं कि आगे चल के वही स्क्रिप्ट हो अल्टीमेटली जाके जो Chile में देखने को मिला।
ठीक।
आपने मतलब कहा कि एक छोटा सा एक मेट्रो के फेयर को बढ़ाते हुए आंदोलन शुरू हुआ, वो आंदोलन पता नहीं कैसे अचानक बड़ा बन गया।
ठीक,
तो मेरे ख्याल से डेमोक्रेटिक फोर्सेस को जो Chile से जो सबसे बड़ी सीख मिलती है वो ये है कि जितना भी ज़्यादा अंधकार हो लेकिन तब भी प्रयास करते रहना चाहिए। पता नहीं कौन सी छोटी सी चीज़ बहुत बड़ी तादाद और बहुत बड़ी ताकत बन के खड़ी हो जाएगी और सबसे पावरफुल से पावरफुल सरकार को चुनौती देके खड़ा मतलब तैयार हो जाती है।
एब्सोल्युटली। यहां से मैं थोड़ा डिफरेंसेस के बारे में बात करता हूं और इसी को मैं उस आर्टिकल में भी जिक्र किया था जब मैं देख रहा था कि किस तरीके से दो देश में दो अलग दिशा में चीजें जा रही हैं।
जी। जी।
एक तरफ हम देख रहे हैं कि चिली एक प्लूरलिस्टिक, एक बहुलवादी, एक इंटरकल्चरल रिपब्लिक की गणराज्य की बात कर रही है, और वहीं पे इस देश में कोशिश यह है कि एक चीज, एक ही संस्कृति को थोपा जाए।
हम तो बिल्कुल रिवर्स डायरेक्शन में जा रहे हैं।
किस तरीके से वहां पे एक रीजनल यानी क्षेत्रीय गणराज्य की बात किया जा रहा है, यहाँ पे हम देख रहे हैं कि सेंट्रलिज्म की तरफ बढ़ रहे हैं, वहां पे उसको खत्म कर दिया जा रहा है।
यहाँ पे तो हम सेंट्रलिज्म की तरफ जा रहे हैं। हमारा जो फेडरल कैरेक्टर है वो जाता जा रहा है।
वहां पे एक प्लूरीलिंगुअल सोसाइटी की बात की जा रही है, यानी वहां पे बहुभाष्य।
तो मेरे ख्याल से मे, मेरे ख्याल से हम लोग मतलब आ, समय के अभाव के चलते हम लोग अगर इस बात को अपन हमारे कंक्लूडिंग सेक्शन में ले जाएं, तो क्या ये कि अभी जिस दिशा में जो Chile की जो डिबेट जा रही है कि एक मल्टीकल्चरलिज्म की तरफ, उन फोर्सेस को हिंदुस्तान में स्ट्रेंथन करने के लिए प्रयास लगातार और होते रहना चाहिए।
हम्म, कितना इत्तेफाक की बात है कि दो देश में दो अलग-अलग संविधान लिखी जा रही है। हम देखें कुछ ही दिन पहले जिक्र था अखबार में कि इस देश में एक संविधान किस चीज की लिखी जा रही है कि किस तरीके से एक हिंदू राष्ट्र बनाना है, किस तरीके से एक इस देश में जो हासिल हुआ था सैंतालीस में, जो आ, सम, मतलब संविधान बनने के प्रक्रिया में उसकी मिटाने की प्रक्रिया चल रही है, जहां पे यह बोली जा रही है कि मुसलमानों और क्रिश्चियंस के पास वोटिंग राइट नहीं रहेगी, जो सावरकर का एक आइडिया था इस जिस देश का, जो हमने नकारा था, लेकिन आज हम उस तरफ बढ़ने की प्रक्रिया में लग रहे हैं, जबकि Chile Pinochet के जो अंधकार वाला रिजीम था वहां से रोशनी की ओर बढ़ते हुए दिख रही है।
जी। उसको मिटाने के लिए उसको मिटाने की प्रक्रिया चल रही जी। जी।
और इसीलिए मतलब ज्योग्राफी में एक टर्म है कोरियोलिस इफेक्ट में बात कर रहा था कि दो हेमिस्फीयर में जो तूफान होती है, जो साइक्लोन्स होती है, वो अलग एंटी क्लॉकवाइज चलती है, एक तरफ क्लॉकवाइज चलती है।
जी जी। जी। जी।
लगभग हमको वही देखने को मिल रहा है।
हम लोग को वही देखने को
हम दो संविधान के ऊपर की तरफ बढ़ रहे हैं, हम दो, दो मतलब दो दिशाओं की तरफ चल रहे हैं। हमको चाहिए एक ऐसा, एक ऐसा देश जो समझे, जो परखे कि हम कहाँ जा रहे हैं।
हम्म। जी।
क्या हम सही में चाहते हैं कि एक, एक हम वो अंधकार वाला गली में जाए जहां पे तीस पचास हजार लोग निकल चुका है?
जहां से एक देश ऑलरेडी निकल चुका है।
क्या हम वहां से कुछ सीख ले सकते हैं? और इसीलिए इतिहास के पन्नों में वो सीख है, वो मौजूद है, अगर हम वो देख पाते हैं। लेकिन अब ये देखना पड़ेगा कि हम देख पाते हैं कि नहीं।
नहीं, आपने मतलब बहुत बड़ी बात की कि मतलब आज हमने जिन इतिहास के पन्नों को टटोला, जिसके बारे में थोड़ा बहुत जिक्र किया, तो उसमें हमको बहुत सीख मिलती है कि हमारे राष्ट्र को हम लोग कैसे उस अंधकार गली से बचा सकते हैं। जी।
एक और चीज का जिक्र इस संविधान में था Chile के, राइट टू मेमोरी, यानी जो जिनके ऊपर अत्याचार हुआ है, जिनके ऊपर जेनोसाइड हुआ है, उनका ये हक बनता है कि उनके ऊपर क्या हुआ है वो जाने।
हाँ।
तो यानी इतिहास का एक उसमें उसका ज़िक्र रहे, सच्चाई का ज़िक्र रहे, यहाँ पे हम इतिहास को रीराइट कर रहे हैं।
इतिहास को हम लोग रीराइट कर रहे हैं, इतिहास रीराइट नहीं होगा। इतिहास में वही चीजें सुरक्षित रहें जो वास्तव में इस देश में हुआ है और आज भी जो हो रहा है ये आगे चल के यही इतिहास लोग जानें।
ज़रूर।
आज हम ये बातचीत अनिर्बान के साथ सितंबर 2022 में कर रहे हैं। सितंबर 2023 में चिली के कू के 50 साल पूरे हो जाएँगे। ये पूरा एक साल का समय रहेगा हमारे पास वो जानने के लिए कि वो कितने अंधकार गली से निकली थी, और ताकि हम, हम अपने आप को चौकन्ने बना सकें और इंश्योर करें कि we do not tread the same path. आज का कार्यक्रम देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और अनिर्बान आपको भी बहुत धन्यवाद।
शुक्रिया।